प्रोग्राम इंसाइट के साथ मैं हूँ सिद्रा सत्ती नाजरीन आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की हालिया मौशी और स्यासी सूरते हाल पर बात करेंगे हकूमत को अब किन किन चैलेंजिस का सामना है इसी पर बात करने के लिए हमाईसा स्टूडियोस में मौजूद है जावेद अक्बाल सहाफ सीनियर तज्जियाकार और अंकर परसन है असलाम लेकूं वालेकूं सलाम सिद्रा कैसे हैं आप अच्छे जावेद साब पाकिस्तान की सूरत अहाल के बारे में बताएं कि इस वक्ट जो हकूमत की कारगर्दगी है पाकिस्तान किस जगा खड़ा है बहुत शुक्रिया सिद्रा और शुक्रिया इन्वाइट करने का भी यकीनी तोर पर तकरीबन साथ माँ से जाहिद का वक्त हो चुका है कि नई हकूमत वजूद में आ चुकी है और जब से ये नई हकूमत तहरीक इन्साफ की आई है तो इसने पहले दिन से ही जो गुजशता हकूमत थी मुस्यमली गनून की, मिया नवाज शरीफ की उस हकूमत पर ये तनकीद भी कर रही है उनको ब्लेम भी दे रही है यकीनी तो और पर देखें हम ये तो नहीं कह सकते कि इस मुलक के अंदर जो सिस्टम चला है जो गुजशता निजाम चला है या जो हकूमतें चली है वो बड़ी ट्रास्पेरंट तरीके से चली है करप्शन भी हुई है, बैट गुजश भी है सब कुछ हुआ है लेकिन एक ऐसी सूरतिहाल से मेरे खियाल मैं गुजशता दस सालों में क्योंके पाकिस्तान के अंदर एक तो हमेशा से सियासतदान ये गिला करते हैं कि हमने कम हुकूमत की और आमरियत ने, डिक्टेटरशिप ने ज्यादा हुकूमत की तो इस वज़ा से ये भी एक गिला शिक्वा रहता है अच्छा जो इस्टाबलिश्मेंट है वो ये गिला करती है कि गवर्निंस साफ नहीं है मेरे खियाल में पाकिस्तान में बहुत ज्यादा तज़रबे हो चुके हैं पाकिस्तान की फौज ने इस्टाबलिश्मेंट ने टेक ओवर किया चार से जायत मरतबा टेक ओवर किया और मुल्क को संभाला लेकिन मेरे खियाल में पाकिस्तान बनाया सियास्तदानों ने था पाकिस्तान फौज की इस्टाबलिश्मेंट की इस मुलक को कायम दाइम करने के लिए इस मुलक में अमन कायम करने के लिए बहुत बड़ी कुर्बानिया है और मेरे खाल में पाकिस्तान की पूरी अवाम अगर किसी एक नुक्ते पे वो मुत्फिक है तो वो ये है कि पाकिस्तान की फौच के साथ महबत और उसका एहतराम उनके दिलों में बसता रचता है लहाजा उस रा में जो रुकावटें भी आती है चाहे सियास्तदान हो चाहे दानिश्वर हो चाहे कोई भी इस खिसम के लोग हो जो किसी भी किसम की गलत फहमी पहलाने के कोशिश करते हैं लोग उनको रद कर दे दे हैं मेरे ख्याल में सुरत इहाल यह है कि जब नई हुकूमत आती है तो वो जो हमने पिछले जो तजर्बा किया है या जो हमने देखा है इस मुलक के अंदर चार पांच एलेक्शन बहेसियत इस हाफी जो मैंने देखे हैं तो हमने देखा है कि अब्तिदाई चंद दिनों तक और अगर आप बहुत भी ज्यादा कर लें तो एक महीने तक शायद नई हुकूमत जो होती है वो पुरानी हुकूमत पे साबिका हुकूमत पे तनकीद करती रहती है उसके बाद वो अपना विजर देती है अवाम को छोगों को बताती है कि यह मेरा विजर्ण है, यह मेरी पॉलिसीजैज हैं, मैंने इस विजर्ण के मबवग चलते हैं अपने की वादों का अमल तरामत शारी है कि कर्स उनको मिल गए हैं, दोसे हमालिक ने भी उनको काफी जदा हुआ है, बिलकुल, बो पैसे कहा चा रहे है अब उस में अब पैसे दी हैं, उस रिज़र्व को मैंटेम करने के लिए दोस्मालिकगों ने पैसे दी हैं, चाएना से भी पैसा आया है, साओधी अररब से टेल भी आ रहा है फिर मुतहदा अरबामारात ने भी कमिट किया था वहां से भी वो तेल आ रहा है तो चले वो वो चीजे हैं जो के एक जगा रखने के लिए है जहां तक कर्स की बात है या मुलक की मैशत को चलाने की बात है तो मेरे ख्याल में इनको सबसे पहले काम ये करना चाह कि ये मुलक इस तरह से नहीं चलेगा हमने I M F के पास जाना ही जाना ह necess implies जैसे कैसा उमर्प साब हुझ कहते हैं कि ये अाखरी परोगैम हो का ला करी ये आखरी परोगैम हो हमें I M F के चुंगल से निकलना है तो इनको चाहिए था कि ये शुरू में ये फैसला कर लेते कि हमें I.M.F के पास जाना है अब देखें हुआ कि आई साथ महीने के अंदर पाकिसान के अंदर गहर यकीनी सुरतिहाल पैदा हुई है ठीक है वजिर आजम साब की ये कोशिश थी और वजिर आजम साब का ये विजन था कि पहले दोस्त मुमालिक के पास जाया जाए दोस्त मुमालिक से पैसे हासल किये जाए उसके बाद देखा जाए कि सुरतिहाल अगर बहुत ज़्यादा खराब होती है तो फिर I.M.F के पास जाए जाए बिलकुल ठीक है अब डॉलर की जो नाचरल कीमत है इस वक्त जो नाचरल वैल्यू है वो होनी चाहिए लगबग 120 के लगबग होना चाहिए लेकिन डॉलर आपका 140 140 से उपर जा रहा है ठीक है अब इन सारी चीज़ों को आपने काबू करना है तो मेरे ख्याल में इस हकूमत की जो परफार्मन्स है इसके सामने सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो माशी चैलेंज है अब माशी चैलेंज को किस तरह से काबू करते हैं मेरे ख्याल में ये अब असद उमर्ण साब अमेरिका में भी है तो इसके बाद जो एक नक्षा हमारे सामने आ जाएगा वो यह है कि देखें तहरीक निसाफ के रिखुमारा जो है वो अपोजिशन बिंग अपोजिशन वो तनकिया मतब जो मुश्किलात पैदा कर सकते हैं मुश्किलात यकीनी तोर पैदा कर सकते हैं देखें मौलाना फदल रह्मान जो है इस मुलक के एक एहम रहनुमा हैं उन पर तनकीद की जाती है उनके नजबियात से इखिलाफ सही लेकिन वो इस मुलक की एक एक एकाई है यनि सियासी एकाई है ठीक है अब वो अगर मिल रहे ह नवाज शरीफ साब के साथ आसिफ अली जरदारी साथ के साथ और दिगर जमातों के साथ तारीख गवा है जब जब मौलाना फदल रह्मान ने कुछ इस तरह की हरकात की है तो उससे मुश्किलात तो देखें इसलिए पैदा होंगी कि मौलाना साथ एक बहुत बड़े दीन में भी बनाई गई लेहाजा ये मुश्किलात पैदा कर सकते हैं और देखें तहरीक इनसाफ को इस वक्त चंड वोटों की बड़तरी हासल है कौमी समली के अंदर तो अगर वो आदादों शुमार थोड़े से भी आगे पीछे हो जाएं तो मेरे ख्याल में फिर मुश्किला बन सकती हैं अदम इतमाद का जो मामला है ये भी सामने आ सकता है लेकिन ये तमाम के तमाम सियासदान वक्त को देख रहे हैं क्योंके महंगाई बेकाबू हो रही है अब चुनके गर्विया शुरू हो गई है लोट शेडिंग के मामला थैं रमजान और मुबारिक बहुत कर कि अगर महंगाई बड़ेगी और इनके काभू में चीज़े नहीं आएंगी तो उसके बाद फिर होगा क्या कि अवाम निकलेंगे जब अवाम निकलेंगे तो फिर जाहर है आवाम किसी और तरफ देखेंगे मेरे ख्याल में हुकूमत को यह चाहिए कि फौरी तोर पे जो इन कि तर्मीन के लिए या किसी भी तैयनाती के लिए उपोजिशन की ज़रूरत है आपको अगर आपने अलेक्शन कमिशन के में मरांज लेने है उसमें भी आपने मिया शहवाज शरीफ साथ के साथ बैठना है और उनकी रहे शामिल करनी है अगर आपने नैप के चेरमेन की तै अच्छे आप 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 नहीं समझते कि इमरान खान को जादा सक्ती करने लगें मतब जैसे ये नैप का मामला आजाता है उनका बस यही एक मकसद है कि जी सब को पकड़ूंगा सब करप्शन को खतम करूंगा देखें इससे एक सुरतहाल जो है इससे मुझे इतिफाक है कि सक्ती करते हैं लेकिन ना बाई डिफाल्ट ये उनके जंडे के साथ भी जुड़ा हुआ है अमरान खान साथ शूरू दिन से उनकी 22 साला जो जिद जहर है वो करप्शन के खिलाफ है ठीक है आप जरूर करप्शन के खिलाफ इकदामात करें आप गवरनन्स ऐसी दें जो ट् तो मकसद कहन का या कि है कि इदारों को अपना Kाम करने दे हम यह नहीं कहते हैं उनको कर्प्षन की है उनको पकड़े है उनको पकड़ए दे लेकिन अमिएि र बुचारी करेंगे नाजरीन ब्रेक का वक्त हुआ है ब्रेक के बाद दुबारा गुफ्तुगों का सिलसला चारी देए बुचारी करेंगे नाजरीन ब्रेक कानुन साजी नाफस करने में अब तक कामियाब क्यों नहीं हो सके है देखें सितरा यह वही वाली बात है कि गर्मेंट और ऑपोजिशन की वर्किंग रिलेशनशिप्स अगर आप देखें तो ना तो विफाकी जो हकूमत है उसने उपोजिशन के साथ तालुकात सही रखे और नहीं कामी समली के अंदर अब तक कोई कानुन पास हो सका है और नहीं पंजाब समली के अंदर कोई कानुन पास हो सका है मेरे ख्याल में ये हमने देखा है गुजश्टा हुकूमतों में कि ये पहली बार हम देख रहे हैं कि साथ माँ से जायद का वक्त हो चुका है और अभी तक मामलात कानुन साजी की तरफ नहीं गए बड़ी फिक्र की बात है और मैं समझता हूं कि मुक्तदर हलकी भी इस वक्त तश्वीश के शिकार है कि अभी तक कोई कानुन साजी नहीं हो रही क्योंकि हुकूमत और अमरान खान साथ जो है हो चाहिए जतना आप एक दूसरे को पसंद ना करें लेकिन पाकिस्तान की आईन की और कानुनी जरूरत यह है कि हुकूमत वजिर आजम और ऑपोजिशन लीडर दोनों मिलें क्यूंकि देखें आप ऑपोजिशन लीडर को भी तो लोगों ने वोट दिया है ना तब ही ओव इस अमली में पहुंचाये आपको भी वोट मिले है हुकूमत जान लीडर को भी वोट मिले है इसीवजЯसे मामलात आगे नहीं गए प्र वहाँ पर पे पंजब के अंदर हमजा शयबाज ऑपोजिशन लीडर है वहां पर भी यह मामलात इसी तरह चलुने थे कि मुलक के अंदर एक भी नहीं, दो भी नहीं, पतने कितने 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 कितन नियादी तबदीलेंगेंगे के नियादी तबदीलेंगे हमारी तबज़े बहुत कम गई है हमजा शेलबास का जो मामला है वो यकीनी तोर पर उस पे बहुत से लोग तश्वीश का शिकार है कि एकी दिन में एकी दिन में ऐसा हुआ चुटी के दिन ऐसा हुआ और उनकी दर्खास भी इंटर्टेन हो गई लेकिन हमें ये भी याद रखने की जरूरत है कि इस मुलक में एक अदालत जो थी वो रात के बारा बज़े भी लगी थी याना हनीफ अबासी का अगर आप केस देखें तो रात के ग्यारा बज़े उनको सजा मिली थी तो मकस्द कहने का ये है कि आप खुदी एक ऐसा निजाम वज़ा कर देते हैं कि लोगों को उस पर तंकीद करने का मौका मिल जाता है मेरे ख्याल में नैप के जो केसिस हैं हमजा शाबास शरीफ के खिलाफ उनके मसाइल अलग हैं उनकी बेटी है वो बिमार है और गुजशता रोस मिया शाबास शरीफ ने ट्विट भी किया कि उनकी सरजरी भी हुई लेकिन केसिस की वज़े से हमजा शाबास उनको नहीं दे और उन्होंने करप्शन नहीं की तो मेरे खाल मैं नैब के सामने खड़े होके और नैब को तफ़ें लेकिन इसमें कुछ चीजें ऐसी भी है कि नैब का जो चीजें इसे बहुत बड़े इतराजाद हैं बिलकुल है उस पे इतराजाद हैं उसके भी एक सबसे बड़ा इतराज यह है कि उसके कानून में यह है कि आप पर इल्जाम साबित नहीं होता लेकिन आप किसी को गिरफतार कर लेते हैं। ताकि उसमें से भी अगर कोई गुझाइश है तो उस गुझाइश को निकाल दिया जाए ताकि उस पर इतरास करने का मौका ना मिल सके। कि इंडिया पाकिस्तान पे एक बार फिर मुहिम जूई करे। और फैसल वार्डा साब अब मैं क्या कह सकता ह। फैसल वार्डा साब ने ऐसा अजीब गरीब बयान दिया है। हम तो अल्ला से दुआ करते हैं कि ऐसा हो जैसा फैसल वार्डा ने कहा है। लेकिन इस वक्त की जो सूरतिहाल है, साथ मा की जो परफॉर्मंस है उस से नहीं लगता कि ये सब कुछ चार हफ़ते में होने वाला है। मेबी फैसल वार्डा साब जो हैं उनके जहन में वही बात हो जो वजिर आजम साब ने कही थी कि कराची के समंदर में तेल निकल रहा है और वो यहां का एशिया का और दुनिया के बड़े जखायर में से होगा। अगर फरस किया अला करे के ऐसा हो और हो भी जाता है तो मेरे ख्याल में उसको मैनेज करने में उसको सिस्टम में लाने में उसमें बड़ा वक्त लगता है। तो मेरे खाल में फैसल वार्डा साब को भी थोड़ी से हत्यात करनी चाहिए, कुछ ऐसी बातें करनी चाहिए, जिनका अमली जिंदगी से और रियालिटी से कोई तालुक हो, देखें पहले भी इन्होंने बहुत ज्यादा कमिटमेंट्स की हुई हैं, और उन कमिटमेंट्स की मेरे खाल में शेख रशीद आहमद बोलते अच्छा हैं और बनना भी कुछ होर चाहते थे, बन गया है वो वजिर रेलवे, तो मेरे खाल में एक सियासी वरकर है, सियासी बयान बाजी और सियासी बयान देना बड़े मज़ेवे इस सियासी गफटगू करते हैं, इंटरस्ट अच्छान की जो माशी हालत है, अगर उसमें आप डेर्ड लाफ नोकरियों को देखें, तो मेरे खियाल में कुछ रियालिटी से उसका तालुक नदर नहीं आएगा, हो सकता है, आई एमेफ के साथ बात करने के बाद, इनकी माशी हालत बहतर हो, तो फिर नोकरियां आजाए तो मेरे च्ताब देखत है, एक र मेहालत पंच साल से महाल से अच्छान थाख, उडि genercellichis आएगां, वषान से विगिना शाय रीरेशन तो मेरे तो मेरे खियाथ निए खुदगे görस्पाइख, थाफ है। शेख रशीद की बात कर रहे हैं नहीं हुकूमत नहीं यह बात है देखें नहीं हुकूमत तो देखें इमरान खान साब तो कहते हैं कि मेरी हुकूमत जारी रहेगी और मैं इसाब भी करूँगा चोरों का इसाब भी करूँगा मुल्क की मईशत को भी ठीक करूँगा देखें पाकिस्तान की अवाम ने उनको वोट दिया उनको मेंडेट दिया पाकिस्तान की अवाम उनसे तवक्क भी रखते हैं बहुत बड़ा इतमाद किया उनके पाकिस्तान की अवाम उनसे तवक्क भी रखते हैं कि वो मेहनत करेंगे वो पाकिस्तान की मेश्चत को भी ठीक करेंगे वो जो लुटा हुआ पैसा था जो वो रोज कहा करते थे कि 10 अरब की मनी लॉंडिंग रोज हो रही है अब आप वो देखें कि 10 अरब की मनी लॉंडिंग अगर अभी वो रुक भी गई है साथ महीने में तो कई सौ अरब रोपे जो है वो मिल सकते थे लेकिन उनको रियालिटीज का शायद इल्म नहीं था अच्छा महंगाई की अगर आप बात देखें तो उन्हीं का कहना था कि जब महंगाई बढ़ जा तो समझो कि तुमारा हमिरान जो है वो करॉप्शन कर रहा है मेरे ख्याल में देखें ये वोई चीज़ें हैं जो अब वो पहले कहा करते थे अब वोई चीज़ें हुकूमत में रह के उनके सामने आ गई है शायद इससे पहले उनके जहन में ये बात नहीं थी कि अगर आप उपोजिशन में होते हैं तो दावे करना, बातें करना, इल्जामात लगाना ये बहुत आसान होता है लेकिन जब हुकूमत में आके बैट जाते हैं तो फिर आपके लिए बड़े मसाहिल बन जाते हैं इस वक्ता की जो मिश्चते हैं, बार-बार एकी नक्ते के गर्थ गूमते हैं कि पाकिस्तां की जो मिश्चत है, पाकिस्तां की जो माशी सहत है वो बहुत कम्जोर है और ये जव्यवर वजिर आज़ा है, इस से पहले उनको शायद मिस G ाइड किया गया था शायद इस खिसम की बातें उनके जहन में डाल दी गई थी कि अगर आप ये कहेंगे तो ये एक popular नारा है और यकिनी तौर पर popular नारा है देखें अगर आप कहते हैं कि करॉप्शन के खिलाफ और करॉप्शन हमने खतम करनी है एतिसाब करना है चोरों डाकों को हमने अंदर डालना है आपने जो कुछ भी करना है आपने कानून के दायरे में रहते हुए करना है जैसे आप देखें हुसेन नवाज शरीफ के जो इंटर पॉल के पास जो दरखास गई थी और जो सबूत गए थे उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया कि इसमें नाकाबले ये जो है ना सबूत आपके काफी नहीं है हम इस वज़ा से उनको अरेस्ट नहीं कर सकते तो देखें दुनिया के अंदर जो कानून है उसको भी सबूत चाहिए और पाकिस्तान के अंदर जो कानून है उसको भी सबूत चाहिए जब आपके पास ये सुबूत नहीं होंगे तो आपका वज़ियाजम या आपके इतसाबी अदारे जितने भी नारे मारते रहें आप किसी को पकड़ नहीं सकते अगर पकड़ भी लेंगे वो ये आपको कहेंगे कि आप उनको विक्तमाइज कर रहें लेकिन आप उनके खिलाफ को साबित कर नहीं सकेंगे अच्छा आप देखें तजारती खसारे में भी कमी आई ये सैंटीस पिससद जो है वो कमी वाकि हुई है कैसे देख रहें हैं मेरे ख्याल में देखें पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मसला बजट का है वो है ये डेफिसेट अगर इस में कमी आती है तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत बहतर साइन है पाकिस्तान के बजट के लिए क्योंकि आप देखें आपने दो महीने बाद आप बजट के प्रॉसस में इंटर हो जाना है और बजट आपने देना है इस कौम को जो के प्रॉसस अभी तक शुरू है और मुझे जो मेरी इतलाइत है उसके मताबक बड़ी परिशानी भी है हुकूमती बेंचेस के अंदर क्योंकि अभी तक IMF के साथ आपका प्रोग्राम फाइनल नहीं हुआ जब तक IMF के साथ फाइनल नहीं होगा वहां से पैसे नहीं आएंगे तो आपका बजट बनेगा नहीं जब वहां से मामलात होंगे शरायत पेश होंगी वो शरायत यह कहते थे कि हम शरायत उनकी नहीं बांते हैं बहुत से चीज़ों पे खत्म हो गई है फिर आप बिजली और गैस के बिल्स देखें आप आज पाकिस्तान का हर शखस रो रहा है जो तहरीक इनसाफ का वोटर है वो भी रो रहा है कि जी हमने इस लिए वोट तो नहीं दिया था इनको कि हमारे इतने बड़े बड़े बिल आए आप जो है ना दोसो परसंट से जाएद आपने इजाफा किये है गैस के बिलो में फिर बिजली पर बहुत बड़ा प्रेशर है आई मैपका कि आप मजीद उसको महंगी करें तो मेरे खियाल में जब आप और अभी भी मैं आपको कह रहा हूँ कि जो आने वाली गर्मिया है उसमें 30 से 40 पीसद ज्यादा भी लेंगे जिसका 20,000 आता था उसका अब 35,000 और 40,000 तक आएगा तो मकसद कहने हैं कि यह कि सारे यह मसाइल हैं जो इस हकूमत ने हल करने हैं बहुत शुक्रिया जावेद साब आपका प्रोग्राम में आने के लिए नाजरीन अब हकूमत पे मुनहसर है कि वो किस तरहां से अपनी कही वी बातों पर अमल करती है और मुल्क के हालात को सुधारती है बाते और दावे तो हर हकूमत करती है मगर कितना अमल करती है यह आएदा आने वाले वक्तों में ही पता चल सेगा कैसी साथ में सिद्रा सती इंसाइट से चाहती हम इजाज़त अलाहां फेज करता अमल करता अमल करता है